बूर्णिंग इस्टूडेंट्स हिंदी में संस्कृत खंड के अंतरगत आज हम प्रक्रण धातु रूप का अध्यन करेंगे और धातु रूप के अंतरगत आज हम भू धातु का अध्यन करेंगे और इसे हम एक ट्रिक के माध्यम से समझेंगे देखे भू जो धातु होती है भू धातु कार्द होता है होना और भू के जो रूप चलते हैं जो धातु रूप चलते हैं वो चलते हैं भव की तरह से भू धातु और पटधातु के रूप एक समान ही चलते हैं तो एक ट्रिक के माध्यम से ही हम भूधात्यू के रूप और पटधात्यू के रूप दोनों को याद कर सकते हैं इसके अलावा अन्य रूप भी होते हैं जो भूध तथा पट की तरह चलते हैं जैसे कि गम का रूप गम का रूप भी इसी ट्रिक से चलता है क्योंकि इसी के समान ही होता है भू पट्ल और गम आधी का जो रूप होता है अब हम समझेंगे उस ट्रिक को तो सबसे पहले लटलाकार लटलाकार करत क्या होता वर्तमानकाल यानि कि वर्तमानकाल के वाक्तिव के लिए लटलाकार का प्रियोग किया जाता है अब यहां पे जैसे मैंने आपको कल बताय था कि प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष और यहाँ पे हम करेंगे एकवचन, जीवचन और बहुवचन अब इसमें सबसे पहले हम इस ट्रिक को याद करेंगे ती, टे, अंती, सी, ठे, ठे, आमी, आवे, आमे अब जो हम इस ट्रिक को याद कर लेंगे तो इस ट्रिक की साहता से हम अपने दाथू रुब्क को हम बना सकते हैं और याद कर सकते हैं जैसे सबसे पहले यह है ती जो सब्द हैं हमें पे सिर्फ क्या लगाना कि भुधातू के रूख वह भौ की तरह चलेंगे तो हमें हाँ पे सिर्फ एक सब्ध ही लिखेंगे और हमारा यह पूरा लकार पूरा लकार कम्प्लीट होगा जैसे कि हम आप लिखेंगे भव तो हमार पास जो पर्थम विवक्ति का एक वचन क्या बना जाएगा भवती इसी तरह से हमें यहां पर लिख देंगे भवत अंति में इसमें स्टार्ट शुरू में आप क्या लगाऊगे यह सब इस तरह से बनेगा इसमें भव लगाऊगे लेकिन जो अंति है इसको आप इस तरह से यहां पर लिख दोगे भवन्ति क्योंकि आ की तो कोई मातरा नहीं होती और यह यह में ही जोड़ जाएगा अब हम य इस तरह से जैसे यह वाला सब्द है आमी तो यहां पर आ की मातरा को हम भव में लगा देंगे तो यहां पर क्या बन जाएगा भै वै अब वै में आ की मातरा को लगा दो भवा मी इसी तरह से यहां पर भवा वै और इसी तरह से यहां पर भवा में इसी तरह से हम अगर हम प हातु का रूप है जप्छ की तरह चलता है अब हम करेंगे लिटल लकर इसी तरह से हम यहाँ पर अपर प्रत्म पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष और उपर एक वचन दी वचन दोचन डालेंगे अबрий हाँ पर लिटल अकार करने चाले गा यह थोड़ा सा लग चलता है तो इसमें हमारा जो रूप चलेगा वह भविश्य की तरह चलेगा बस इस चीज का आपको यहां पर ध्यान रखना है तो यहां पे हम सभी पुरूसों में और सभी वचनों में हम भविश्य सब्दु को जोड़ देंगे यहां पे जैसे हमने यहां पे लिख दिया भविश्य तो यह हमारा पूरा बन गया भविश्य थी यहां भी हम इसको जोड़ देंगे भविश्य थी और यहां भी हम इसको ज यहां पर भी भवी श्यथा और यहां पर भी भवी श्यथा अब इसमें हम उसी तरह से करेंगे भवी यह में आगी मात्रा जो है यह में उसे जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा भवी श्यामी भविश्यावे फिर भविश्यामे अब हम करेंगे लोटलकार लोटलकार में भी इसी तरह से यहाँ पे भी हमारा क्या चलेगा भवतू भवताम भवन्तू अब यहाँ पे वे में एको जोड़ देंगे तो यह क्या बन जाएगा भवन्तू अब यहाँ पे जो होता है यहाँ पे मूल सब्द आता है इसमें तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे शरिफ भवत भवतम और भवत इसी तरह से यहाँ पे भवानी भवाव भवाव इसके लिए जो हम ट्रिक्टा अब हम विधी लिंग लकार को करेंगे तो विधी लिंग लकार में जो हमारे पास ट्रिक होगी वो होगी एत, एताम, एयू, ए, एतम, एत, एम, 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 तो इस ट्रिक के नुसार अब हम विधी लिंग लकार को करेंगे ये मैंने आपको पहले की वीडियो में बताए कि अब हम इसमें भी पूरे में सिर्फ एक ही सब्द को जोड़ेंगे और वह सब्द होगा भव तो जब हम भव जैसे यहां पर एक चीज का और ध्यान रखना जैसे मैंने आपको बताया था कि आ की मात्रा को जोड़ दिया जाता है आगे वाले वर्ण पर यानि की वह पर उसी प भव और जब भुब के उपड़ एक ही मात्रा हो लगाया जाएगा तो यह शब्द जाएगा भवेआग डूसररा सब्द बनेगा वह बनेगा ऐसे भव के ऊपड़ एक की मात्रा को लगें लगाएंगे तो यह रहे बनेंगा भवेताम vaig आम और यहां पर जो सब्द भवे यू इसके बाद हम यहां पर आएंगे यहां पर भव सब्द ही लिखना है और इसके पर स्रीफ मात्रा को लगाते जाना है यहां पर क्या बनेगा यहां पर बनेगा भवे विशर्ग पीछे तो विशर्ग लगा देंगे ठीक है उसके बाद अब हम यहां पर यहां पर क्या बनेगा भव के उपर एतम एक की मात्रा याने की भवेतम उसके बाद यहां पर भवेत अब यहां पर आजाएं उत्तम पुरुष एक वचन पर यहां पर बनेगा भवेयम यहाँ पे बनेगा भवेव और यहाँ पे बनेगा भवेव तो एकी मात्रा का विसे इस तोर पर यहाँ पे जिहान रखेंगे बाकी पूले लकार में हमें सर्फ भव ही लिखना है अब हम देखेंगे लंग लकार को आपको मैंने बता है कि बूत काल को प्रियोग होता है तो इसमें जो इसमें हमें क्या लिखना है… यह थोड़ा सा अलग होता है क्योंकि इसमें चाहे यह भवधातू हो, चाहे गच्छी हो या फिर पत्धातू हो मतल आ को आगे लगा दिया जाता है तो यहां पर हम लिखेंगे जिस सब्द से यह लंग लकार बनेगा वह सब्द भव नहीं होगा बल्कि वह सब्द होगा अभव इस सीज़ का ध्यान रखें कि यहां पर अभव और जो लिट लकार है उसमें बविश्य है बाकी सब्द तो भव स यही बनेंगे अब यहां पर हम जो बनाएंगे हम बनाएंगे पहला सब्द अभवत दूसरा सब्द बनेगा हमें क्योंकि पूरे में सिर्फ एक अभव ही लिखना अभव ताम और यहां पर बनेगा हमारे पास अभवन यहां पर बनेगा हमारे पास अभव और यहां पर बन retailer for right here अब यहां पर हमारे पास बनेगा को है इत्थम पुरुश हम सुआ की बहुत देखें की बाड़स और यहां पर हम निकलत के आईगा निकलत के अगवाव वाव अभव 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 सब्द लिखेंगे ना पहले हम अभव वाव और यहां पर हमर पास जो सब्द बनके आयागा वह आयागा अभव आम यहीं कि अभव वाम तो आपको यह जो मैंने आपको सद्धातु रूपाद लिखवाया है अगर आप चाहें तो इस ट्रिक का इ याद करने के लिए कर सकते हैं नहीं तो आप सामाने तोर पर भी इस सब्धातु रूप को याद कर सकते हैं